अलो फ्रेंस, welcome back once again आज सम्म लोग ऐसे questions को देखेंगे जिसमें क्या हो कि object आपका नहीं दिया हो reporting भव के बाद एक object आता है वो object नहीं दिया हो लेकिन आपका sentence के according उसे change करने की जुरुत पड़ती हो तो उस condition में आप क्या कर सकते हैं इसके लिए जानते हैं थोड़ा सा, ठीक है, example में देखिए है, he said, I am waiting for you, sentence आप लोगो बता दे हैं friends, हम लोग narration की topic देख रहा है, ठीक है, किसकी topic देख रहा है, narration की, अब यह नी समझ रहा है कि मैं किसकी बात कर रहा हूं, इसलिए मैंने बता दिया कि topic narration की चल लाई है, और narration की change of other parts of speech तक हम लोगों ने जान लिया था, narration के तीनो form हम लोगों ने जान लिया थे, change of tense, change of tense भी जान लिया था, और उससे पहले change of person भी जान लिया था, हम लोगों ने, change of person भी जान लिया था, और at last हम लोगों ने change of other parts of speech भी जान लिया था, यहां तक बाते हम लोगों ने जान लिया था, अब क्या है कि अब हमें जानना क्या है, तो हमें जानना ऐसे है कि ऐसे sentences, जिसमें reporting word दिया हो, sad क्या हमारा, reporting word है, लेकिन reporting इस word के बाद, कोई object यहां पर जो होना चाहिए, वह object नहीं दिया हुआ, object जो होना चाहिए, वह available नहीं है, लेकिन sentence में क्या है, कि एक word है you, एक word क्या है you, और you का मतलब हो गया second person, और change of person क्या कहता है, कि ason upon me 123, अर्थात क्या second person जो होगा, वह object के according change होगा, अब जरा सोचिए, कि यहां पर दिया नहीं है object, तो second person change कैसे होगा, कैसे करेंगे change आप, समस्य उत्पन होगी न, तो उस condition के लिए आपका एक term condition है, कि वैसे condition में आप object को कैसे कर सकते हैं, object का काम पूरा कैसे कर सकते हैं, ठीक है, तो इसके लिए एक नियम है, कि अगर sentence में object की जरूरत हो, यानि कि speech change करते समय, sentence की जरूरत हो, तो उस condition में आप object को अपने recording ले सकते हैं, अपने recording लेने का क्या मतलब है, कि आपको पता नहीं है, कि sentence में क्या object है, तो आप object अपने हिसाब से, इस sentence के recording, इस sentence के recording change कर सकते हैं, ठीक है, तो देखिए कैसे change करेंगे हम लोग, देखिए, अब यहाँ पर object नहीं दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर you word दिया हुआ है, तो आप यहाँ पर 2-3 जोड सकते हैं, जैसे me कर जोड सकते हैं, या us जोड सकते हैं, ज्यादा अच्छा रहेगा object के form में, एक बार मान लिजे कि हमने me जोड लिया, तो me जोड के देखते हैं, क्या कह रहा है, तो he said है, तो said के बतले मे क्या लगाईएगा, trolled हो जाएगा, he trolled, और me लगाते हैं, तो me, inverted comma का बतला में, that का use कीजेगा, और percent change कीजेगा, तो i के बतले में किसका use कीजेगा, first person है, first person subject is according, मतलब की he हो जाएगा, और m दिया हुआ है, तो he के साथ, जो यह आपका present tense है, तो वो किसमें convert हो जाएगा past tense के form में, तो m के बतले में किसका use कीजेगा, was का, ठीक है, waiting, was waiting for you, और you के बतले में किसका use कीजेगा, you के बतले में आप second person है, तो second person object के according, तो me हम लोगों ने रखा है यहापे, तो me के according object भी क्या हो जाएगा, me हो जाएगा, लेकिन अगर us रखते हैं, तो us के करते भी या नहीं भी करते, ठीक है, तो यह condition आपका हो जाएगा, मतलब क्या, कि अगर आपको sentence के अंदर object नहीं दिये हो, अगर उसे second person अगर इसमें दिया हो, तो फिर change तो करना पड़ेगा, माल लेचे यह sentence यहीं तर रखता, I am waiting, तब तो आपको object की जरूरत ही नहीं सिंपल बनता है, he said, क्योंकि जब object दिया रहता है, तब ही हम said को tool में convert करेंगे, अंदर बाइज object नहीं दिया हो, तो इसे हमें change करने की ज़ुरत बिल्कुल भी नहीं है, तो he said that, he said that, I के जबापे क्या लगाएगा, he was ready, ठीक है, sorry waiting है, तो he was waiting, clear है, तो ऐसे sentence बन जाता, लेकिन अगर इसके बाद you दिया हुआ एक term, एक you अगर दिया होगा, तो उस condition में आपको एक object लेने की हो सकता पड़ेगी, और जैसा sentence होगा, उसके according आप अपने उसार subject select कर सकते हैं, यह completely आप पे depend करता है, उसमें कभी भी examiner का कोईशू नहीं हो इसलिए होगा, कि आपने यह object क्यों नहीं लिया, क्योंकि उसने दिया ही नहीं, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, कि कुछ ऐसे sentences होते हैं, जिसमें object का indication दे देता है, जड़ा देखिये, indication कैसे दे देता है, इंडिकेसन देने का मतलब हो गया कि एक बता देता है कि आप अब्जेक्ट यही रखिया ठीक है इसमें तो कुछ नहीं बताया एक संटेन ज़रा देखिए आप example लेखिए he said he said Raju he he कुछ सी कर देदे है सी सेड राजु आई वांट टू मेरी यू आई वांट टू मेरी यू अब देखिए इतना अच्छा परपोजल इसके पास राजु के पास बिचारा यह बखलोली होगा कि निक्सेप्ट नहीं कड़ेगा क्या कह रही बाई एक लड़की कह रही है सी सेड राजु इंवेटेट को मेरी राजु आई वांट टू मेरी यू मैं तुमसे साधी करना चाहती हूं सीजी सी बात आप इतना अच्छा परप एक्सेप्ट कर लेना चाहिए अब इस कंडिशन में यहां पर अबजेक्ट नहीं दिया हुआ है लेकिन यहां पर लास्ट में यहां पर यू दिया तो कंडिशन जब ऐसा हो जब इंडिवेशन हो जाया कि माम्ला यह किसके साथ है तो उस कंडिशन में उसही को आप अबजेक्ट बिना देऍजे ठीग है यानि राजु इंडिकेसन में दिया हुआ है भले यहां पर अबजेक्ट करों इस्तेमाल नहीं हुआ है लेकिन बात ने मनेता दे दिया है कोई सुने यह ही भी रह सकता है ठीक है तो सी टोल्ड राजू ठीक है सी टोल्ड राजू इंवर्डेट कॉमा के बदले में डाट का यूज कीजिएगा और आई अब ये कोड बात समझिए कि यहां पे जब अबजेक के रुप में राजू ले लिए तो अब ऐसा नहीं कि इस संटेंस में भी राजू को वहीं पराने दीजिएगा राजू यहां से ट्रांस्फर होकर यहां पर अबजेक के फॉर्म में आ गया तो यहां से राजू को रखने के जुरत नहीं है बलकि राजू यहां से साइड हो जाएगा ठीक है उसके बाद आई टॉस परसेन सब्सेक एक्वर्णी और यह सिमब पासट है सिम्पल प्रजेंट है तो सिम्पल प्रजेंट के समिनी के बाद होता है तो ईधन्ट हो जाएगा तो diverse थी क्या हो जाएगा राजू से तो राजु एक क्या हो गया राजु एक noun है और राजु noun है तो इसका pronoun क्या हो जाएगा he हो जाएगा और he का object form में इस लिखना है हमें तो he का object क्या होता है him होता है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा to marry him क्लियर है आप लोग को तो यह sentence आप ऐसे बना सकते हैं अगर indication दिया हो तो indication का यूज करेंगे तो देखें यहां पर तो क्लियर हो गया कि ऐसे sentences में जब भी दिया होंगे option तो उसके according आप यूज कर लिजेगा एक और sentence देख लिजे इस पर इसी पर एक और sentence देख लिजे कभी कभी क्या होते है कि देखिएगा जब बड़े बड़े भासन देने के लिए आते हैं बड़े बड़े लोग सब या फिर आपने कुछ अच्छा काम कर दिया पर यह बास समझ लिए कुछ अच्छा काम कर दिया अब उसी sentence में आपका जो ऐसे अच्छा काम कर दिया तो पीता जी आपको बोलते है क्या बोलते है टीचर मानली जी बोलते है टीचर टीचर शैड ठीक है वेल रानी वेल रानी यू कैन एचीव यूर गोल यू कैन एचीव यूर गोल कह रहें कि मतलब कि जो की आभी तक तो अच्छा कि आपने और आगे अपनी जो गोल है उसको भी पास सकती हो तो ऐसा इनों ने बोला अब ज़रा ध्यान से देखिए कि sentences तो बिलकुल ही जी है बनेगा ऐसा ही लेकिन यहां पर दो वर्ड देखने को मिला वेल भी और रानी भी अब बात थोड़ा है कि object के form में क्या ले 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 आप वेल ले रानी ले फिर रानी को ले तो वेल कहा जाएगा वेल को ले तो रानी कहा जाएगी मामला तो गंभीर हो जाता है जब एक रात अबजेक्ट बन जाएगी तो मैंने कहा कि चलो वाई इसको अबजेक्ट बनायते हैं फिर यह वेल कहा जाएगा तो वेल विचारे को प्रणाम कीजिए कहें कि आप साइड हो जाएगे राइट वास समझ रहे आप लो यह रानी अबजेक्ट के form में और वेल को प्रणाम करक अब होजाएगा। अब साइड हो जाएगा तो संटेंज को चराथ टो ना लड़की ह। हो जाएगा। यहाँ पर यह पे यू के बदले में क्या आजाएगा रानी के को एकसे का प्रणाम को क्या हो जाएगा। को जब स्पीच चेंज करते हैं तो कैन किसमें कनवर्ट हो जाएगा मडल एक्जुलेरी कुड में कनवर्ट हो जाएगा किलिए रहे कैन कुड में और अचीव दिया हुआ है तो अचीव सेम रहेगा अचीव यहां पर योड दिया हुआ है पोजेजीव वर्ट तो देखना यह है कि सी का पोजेजीव वर्ट क्या होगा योड गोल इसके बाद नाउन भी है तो नाउन अगर दिया हुए तो गोल की बात है तो गोल तो यह संटेंस पूरी बन की त्यार हो जाएगी टीचर टोल्ड रानी डाड सी कूड आचीव हड गोल ठीक है यानि कि टीचर ने रानी से कहा कि भाई तुम्हारे पास सैलेंट है तुम नमबर वन जोती मोड़े के बाद तुम्हारा ही नमबर है है नजे कि तुम अपना ग अभी तक इतना रूल पड़े हुए थे उसमें इस पेसलिटी है इसके बाद हमें इस पेसलूल जानने है अभी हम लोग जो देख रहते हैं उनमें कुछ ऐसे कैसे भी आ जाते हैं जिन्हें आपको ध्यान डखनी की जूरत है यह उन बातों को मैं बताना चाहता हूं जो एक में जाता रहत Dyn देनी के लिए पहुंच ते हैं और पहुंचने के बाद कैते हैं कि Ladies And Gentleman हैना यह या भाईयो या बेहनों जो कुछ भी कहते हैं आपका तो उसके बाद आपना भासन देना शुरू करते हैं ठीक है कि एक बार मुझे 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 मुझेए insomnia कहते हैं कुछ समय के लिए आपकी जो बाते होती नो भूल जाना याद नहीं रहाना तो घटना हो सकती ऐसी तो जरा देखते हैं हम लोग कि अगर ऐसी घटना होगी अगर किसी नेता जी के साथ में तो उस नेता जी वाले संटेंस को आप कैसे हैं वायस के फॉर्म में convert करें में जरा धान से देखेंए से यह होता है जिर देखेंगे बासन हिंदी में बासन हुटते हैं उसी का English इस वर्जन जब यूज होता है तो कैसे यूज होता है जड़ा उसे देख लिजा ठीक है अब जड़ा देखिए कि अगर सेंटेंस दे दे आपको कि द लीडर शेड ठीक है अब इंवर्टेट को मैं स्टार्ट होती है यहां से कहना शुरू होते हैं ladies and gentleman ladies and gentleman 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 यह बात इनका promotion की बाते हो गए लोगों को बताने की address कडने की उसके बात कहते हैं देखिए बादा कुछ भी कर सकते हैं जो कही होए बादा हम लिग देते हैं आपने जे कहते है if you give me a chance एक बड़ आप मुझे मौका देते हैं I will do my best I will do my best मैं अपने से बिल्कुल सबसे अच्छा काम करके दिखाऊंगा मतलब मैं अपनी पूरी इमंदारी सहीब की मदद करूंगा यह इन्होंने बात इपनी वादा रख लिया इन्होंने अब बात यहां पर आती कि ladies and gentleman को कहां लेके जा तो दरहसल एक नेता जी बातों को कह रहा है तो बातों को कहने का तड़ीका श्टार्टप करने का तड़ीका है तो आपको वह address करना चाहते है तो ऐसे sentence में शुरू में लगा देते हैं addressing ठीक है अब जरा बताईए कि ladies and gentleman किसको कह रहा है आप ही लोगों को कह रहा है तो जो object होंगे उसी चीज की बात करेंगे तो अबजेक्ट इसमें कौन है people है लोगों की बात कर रहा है तो addressing people as कैसे कर रहा है डिनोट भाई लेडिज और जेंटलमें लेडिज और जेंटलमें किलियर है यह बाते तो किलियर हो गई यह इनकी addressing वाले के लिए हमने बाते लिख दे उसके बाद क्या है तो simple sentence पर आ जाएगा तो sad को sad ही रहने देंगे अगर people लिखते हैं तो told कर लेंगे otherwise आप sad को sad ही रहने देंगे के लिए अब sentence पर पूरा sentence सेम रहेगा if you दिया हुआ second person तो people के according change होगा तो क्या हो जाएगा they if they अब sentence क्या है simple present में है तो यह किस में convert हो जाएगा simple past में if they gab me a chance अब यहां पर देखें मी है यहापड तो मी का मतलब क्या है नेता जी नेता जी का मतलब कि he इसके उले pronoun क्या हो जाएगा he और he का object क्या हो जाएगा him तो यहाँ पर मी के जगा पर क्या हो जाएगा him हो जाएगा ऐसी छोटी छोटी बात आपको दियान डखनी है if they give him a chance अगर उसे एक chance देते हैं उसके फिर I आ गया तो I का मतलब क्या हो जाएगा I फिर he के नुसार से तो he के नुसार से subject क्या हो जाएगा he और will दिया हुआ है तो will को convert करेंगे तो किस में हो जाएगा would में एक बार ध्यान रखियेगा I के साथ मैंने will का इस्तमाल किया है इसका मतलब कि एक दम जो कर रहा है एक दम सच बात है एक दम ऐसा कड़ेंगे ही न करेंगे ऐसा कोई chance ही नहीं है तो he would do my best तो my का मतलब he के अनुसार से और इसका जब हम जाएगे किसमें पोजेजीब किसमें तो his मिलेगा ठीक है तो क्या हो जाएगा do his उसके बाद best sentence को आप ऐसे बना सकते आसानी से clear है तो यह sentence बनके त्यार हो जागा ladies and gentlemen के जबापे कु तो भी देंगे उसको addressing के साथ में आपको last में लिख देना है addressing people अगर बच्चों के साथ अगर कोई teacher कहते है तो addressing और बच्चों को कहेंगे तो my dear students यहाँ पर हो जाएगा उसके जो sentence होंगे उससे normal तरीके से आप बना सकते है आसा आप friends से clear हो गया होगा फिर भी अगर कोई doubt रहा है तो आप हमें comment section में जरूर बताएंगे मिलते एक लिए class में तब तक लिए thank you very much friends